हेलो दोस्तों, आज हम लोग integration के ये तीन सम करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखना, जैसे कि ये वाला integration है, ठीक है। तो अभी हमें डायरेक्टली तो ट्रिगो का डायरेक्ट कुछ फॉर्मूला पता नहीं है जो ये सॉल्व हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, ट्रिगो के कुछ फॉर्मूले पुट करना है और इसको जनरल integration के फॉर्मूले में बताना है। अब integration के जनरल फॉर्मूले क्या होते हैं वो मैंने आपको ऑलरेडी बताया है। तो यहाँ पे मैं यूज करूंगा साइन टू एक्स का फॉर्मूला। तो ट्रिग्नोमेट्रिक में साइन टू एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, two sine x cos x, तो ये आपको पता होगा। तो यहाँ पे वो मैं पुट करता हूँ, तो two sine x cos x और यहाँ पे कॉस एक्स आ जाएगा और फिर यहाँ पे कॉस कॉस कट, तो यहाँ पे क्या बचेगा, integration of two sine x cos x, sorry सिर्फ साइन एक्स बचेगा। तो टू बाहर आ जाएगा, तो सिर्फ बचेगा integration ऑफ साइन एक्स। अब integration ऑफ साइन एक्स तो हमें जनरल पता है कि क्या होता है, वो होता है माइनस कॉस एक्स होता है, तो मल्टीप्लिकेशन में हो जाएगा, तो minus cos x plus c, तो आंसर हो जाएगा minus two cos x plus c हमारा आंसर है, ठीक है। तो इंटीग्रेट का फॉर्मूला लगाने के बाद एक प्लस सी आता है, वो हमें पता है, ठीक है। अब जैसे कि ये वाला सम लेते हैं, ठीक है। अब इसको भी हम ऐसा करेंगे, जैसे मैं इंटीग्रेट कर रहा हूँ, अब मुझे कुछ फॉर्मूला पुट नहीं करना है, बट यहाँ पे मैं ऐसा कर रहा हूँ कि साइन एक्स को एज इट इज लिख रहा हूँ, बट कॉस स्क्वायर को मैं cos x into cos x लिख रहा हूँ। क्यों? क्योंकि देखो आपको अभी पता चलेगा साइन बाय कॉस कितना होता है, टेन एक्स होता है, जो कि हमें पता है, और वन बाय कॉस कितना होता है, सेक एक्स होता है। तो देखो अब आपको पता चलेगा कि tan x into sec x का integration का डायरेक्टली क्या फॉर्मूला होता है। देखो अगर आपको integration के बेसिक्स फॉर्मूले नहीं आते, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी पढ़ाया है, तो ये आप नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो बेसिक्स फॉर्मूले आने चाहिए आपको। तो इसका डायरेक्टली आंसर हमें पता है, वो होता है tan x into sec x का होता है सेक एक्स प्लस सी, ठीक है। तो ये डायरेक्टली इसका फॉर्मूला होता है, जो कि आंसर आ जाएगा। अब जैसे कि ये वाला सम देखते हैं, यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्रिक में हमें पता है cos two x can be written as one minus two sine square x. तो यहाँ पे सेम चीज लिखता हूँ मैं, कॉस स्क्वायर को one minus two sine square x, ठीक है। अब ये चीज क्यों किया मैंने, क्योंकि डिनोमिनेटर में भी साइन स्क्वायर है, तो वो प्रैक्टिस करने पे आपको पता चल जाएगा ये चीज। तो ये हो जाएगा one upon sine square x minus two sine square x upon sine square x आ जाएगा, ठीक है। तो ये वाला पार्ट हो गया। अब मैं क्या करूंगा, ये वाला पार्ट कट, तो यहाँ पे वन बाय साइन स्क्वायर क्या हो जाएगा, वन बाय साइन स्क्वायर हो जाएगा cosec square x minus two, और यहाँ पे हो जाएगा सिर्फ वन होएगा, कुछ नहीं है तो डी एक्स। तो अब मैं क्या करूंगा, ये इंटीग्रेट को अंदर पुट करूंगा, तो यहाँ पे हो जाएगा integration of cosec square x d x minus two integration of कुछ नहीं है तो वन डी एक्स, ठीक है। टू मैंने बाहर क्यों लिखा, क्योंकि integration में कभी भी कांस्टेंट बाहर आ जाता है, तो ये चीज़ हो जाएगा। अब इसका डायरेक्टली हमें फॉर्मूला पता है, जो कि होता है माइनस कॉट एक्स, और यहाँ पे वन का होता है एक्स, तो प्लस सी आ जाएगा। जब भी आप integration का फॉर्मूला लगाओगे प्लस सी आपको डालना है।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम Jatin sharma है। IIT JAM mathematics में मेरा All India Rank 406 था। मैं ऑनलाइन पर्सनल लेक्चर या तो डाउट सॉल्विंग रहता है, कोई भी क्लास रहेगा, कोई भी टॉपिक रहेगा mathematics का, degree का भी रहेगा तो भी चलेगा। आप मुझे कॉल या WhatsApp कर सकते हैं, ईमेल एड्रेस भी मिल दिया है। आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और ये वीडियो में अगर आपको कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे फेसबुक या Instagram पे पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है।